इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं SBI cashback credit card का। जी हाँ, जिसको पिछले मैं 10 महीने से यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक बारह हज़ार तीन सौ बीस रुपये का यार cashback कमा चुका हूँ। ऑलमोस्ट हर महीने के अंदर मेरे क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में दो हज़ार रुपये का cashback इसके अंदर क्रेडिट हो जाता है। तो गाइस ये क्या ये क्रेडिट कार्ड वर्थ ही आप लोगों के लिए, क्या इसके प्रैक्टिकल के अंदर बेनिफिट्स है, प्लस रिसेंटली इसके cashback के ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगे हैं, cashback स्टेटमेंट के अंदर कैसे सेट ऑफ होता है, कैसे आपको मिलता है, आपको अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को मेरी लिंक के थ्रू यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो आप कैश रिवॉर्ड्स आपको मिल सकता है। आपको सिंपली अप्लाई करने से पहले मुझे टेलीग्राम के ऊपर मैसेज करना है, ये मेरा यूजर आईडी है, जहाँ पे आप मैसेज करते ही मैं आपको एक स्पेशल लिंक दूंगा जहां से सिंपली तरीके से आपको एक कैश रिवॉर्ड भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो गाइस अगर मैं अपनी cashback सबसे पहले अर्निंग्स की यहाँ पे बात करूँ तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं मेरे एस बी आई डैशबोर्ड का ये स्नैपशॉट है और ऑलमोस्ट मुझे 10 महीने हुए इस क्रेडिट कार्ड को यूज़ करते हुए, तो अभी तक मैं बारह हज़ार तीन सौ बीस रुपये का cashback यहाँ पे अर्न कर चुका हूँ। अब गाइस सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि इसकी फीस के बारे में। तो देखिए अगर यहाँ पे मैं ज्वाइनिंग फीस की बात करूँ तो पहले ये फ्री हुआ करता था, कोई भी ज्वाइनिंग फीस वगैरह नहीं थी, लेकिन इन्होंने अब ज्वाइनिंग फीस लगा दी है हज़ार रुपये की। जी हाँ, लेकिन देखिए इसको भी अगर आप रिकवर करना चाहते हैं तो ईजिली रिकवर कर सकते हैं। अगर आप बीस हज़ार रुपये की स्पेंडिंग करते हैं तो पाँच परसेंट के cashback के हिसाब से पूरे साल भर के अंदर आप आराम से इसको रिकवर कर पाएंगे। साथ में इसकी जो एनुअल फीस है हज़ार रुपये, उसमें भी यहाँ पे जो है लगती है, लेकिन उसके ऊपर भी रिवर्सल हो जाएगा अगर आप पूरे साल भर के अंदर दो लाख रुपए से ज़्यादा का स्पेंडिंग करेंगे, मतलब अल्टीमेटली पंद्रह हज़ार रुपये की एवरेज हो गई महीने की। स्टिल अगर आप ये चीज़ भी नहीं करना चाहते तो इस फीस को भी आप ऐसे रिकवर कर सकते हैं कि पूरे साल भर के अंदर अगर आपने बीस हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा खर्चा किया, यानी अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ मोटा मोटा चालीस हज़ार रुपये पूरे साल भर में भी स्पेंड करते हो तो ज्वाइनिंग फीस एनुअल फीस आपकी निकल जाती है। इसके अलावा गाइस इसके अंदर जो एड ऑन कार्ड की फैसिलिटी भी ये प्रोवाइड करता है, यानी कि अगर आपको अपनी वाइफ को एक और कार्ड दिलाना है, अपनी मॉम को देना है, पापा को देना है, किसी को भी देना है, तो आप इसमें एक एड ऑन कार्ड भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, उसकी कोई भी एक्स्ट्रा फीस यहाँ पे नहीं लगने वाली है। कैश एडवांस फीस की बात करूँ, यानी कि इस कार्ड के थ्रू अगर आप एटीएम से विड्रॉल करते हो, इवन इस कार्ड के थ्रू क्या किसी भी कार्ड के थ्रू एसबीआई के आप एटीएम से विड्रॉल करते हो 2.5% या फिर 500, दोनों में से जो भी हायर होगा वो फीस लगती है। तो भाई प्लीज क्रेडिट कार्ड से तो कभी यहाँ पे एटीएम से विड्रॉल वगैरह मत कीजिएगा। अब गाइस बात करते हैं कि भाई इसके अंदर रिवॉर्ड्स क्या मिलता है। जी हाँ, तो भाई रिवॉर्ड्स ये मिलता है कि 5% का आपको cashback देखने को मिल जाता है ऑनलाइन स्पेंडिंग के ऊपर, और कोई भी मर्चेंट का रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। जी हाँ, तो कहीं पे भी अगर आप इस कार्ड को यूज़ करते हो, चाहे आपने अमेजोन के ऊपर किया, फ्लिपकार्ट के ऊपर किया, कोई सी भी फलाना ढिमका वेबसाइट के ऊपर किया, किसी भी पेमेंट गेटवे के लिए, किसी भी कंपनी को ट्रांसफर किया पेमेंट गेटवे के थ्रू, तो भाई इस कार्ड के ऊपर सीधा 5% का आपको cashback देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर कुछ चीज़ें एक्सक्लूडिंग जरूर है, वो भी आगे बताऊंगा मैं आपको। साथ में अगर आप इस कार्ड को ऑफलाइन स्पेंड करेंगे, कहीं पे स्वाइप किया, कहीं पे टैप किया, तो सीधा आपके बिलिंग के ऊपर एक परसेंट का आपको cashback देखने को मिल जाता है। साथ में इस कार्ड के थ्रू अगर आप पेट्रोल भराते हैं तो उसके ऊपर एक सरचार्ज लगता है, सभी क्रेडिट कार्ड के ऊपर लगता है, तो वहां पे भी वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज सरचार्ज का जो है वेवर आपको देखने को मिल जाएगा। इस बात करते हैं कि यार किसके ऊपर आपको cashback यहाँ पे नहीं मिलता है, तो कुछ कैटेगरी इसके अंदर एक्सक्लूड है।
एक तो सारी जो फ्लैक्सी पे ईएमआई ट्रांजेक्शन होते हैं वो इन्होंने एक्सक्लूड कर रखा है, उसके ऊपर आपको कोई cashback देखने को नहीं मिलेगा। पेट्रोल भराओगे तो उसके ऊपर cashback देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन सरचार्ज वेवर देखने को मिल जाएगा। वॉलेट के अंदर लोड करना है, रेंटल पेमेंट्स हो गई, ज्वेलरी खरीदने जा रहे हो, स्कूल एजुकेशन की सर्विसेज की बिल्स वगैरह हो गए, या कोई यूटिलिटी का बिल हो गया, हमारा लाइट का बिल हो गया, फ़ोन का बिल हो गया, इंश्योरेंस हो गया, किसी का गिफ्ट कार्ड वगैरह परचेज करना है, रेलवे के टिकट्स वगैरह हो गई, या कोई भी यहाँ पे मेंबर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उससे रिगार्डिंग पेमेंट्स वगैरह हो गए। भाई इन सभी कैटेगरी को यहाँ पे एक्सक्लूड कर दिया गया है। पहले ये कैटेगरीज भी इंक्लूडेड थी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मिसयूज हो रहा था इस कार्ड का, तो इन सभी कैटेगरी को एक्सक्लूड कर दिया गया है। साथ में गाइस अगर मैं रिवॉर्ड्स की यहाँ पे मैक्सिमम कैपिंग लिमिट या टर्म्स की बात करूँ तो एक बिलिंग साइकिल के अंदर आप केवल मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये ही यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। यानी अल्टीमेटली बात करो अगर आप एक लाख रुपए स्पेंड करते हैं महीने का तो मैक्सिमम सिर्फ आपका पाँच हज़ार रुपये का ही cashback उसके ऊपर एक कैपिंग लिमिट यहाँ पे लगा रखी है, उसके बियॉन्ड आप नहीं जा पाएंगे। साथ में गाइस इसका जो cashback होता है वो सीधा कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर ही क्रेडिट होता है। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। जैसे आप स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, जैसे ये मेरे कार्ड का स्टेटमेंट है तो यहाँ पे ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं है। तो जैसे अगर ये दो हज़ार रुपये का कार्ड का cashback यहाँ पे क्रेडिट हुआ है तो दो हज़ार रुपये मुझे अपनी जेब से कम पे करने हैं जब भी मेरा कार्ड का स्टेटमेंट यहाँ पे जनरेट होता है। साथ में गाइस ये जो cashback क्रेडिट होता है वो दो दिन के अंदर होता है। मतलब मान लीजिए आज अगर आपका बिल यहाँ पे जनरेट हुआ है तो विद इन द टू डेज आपने जितना भी मंथ के अंदर स्पेंड किया उसके अकॉर्डिंग अपने आप कैलकुलेशन लगाता है और उसका जितना भी cashback होगा वो सिंपली तरीके से आपके कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर क्रेडिट हो जाएगा। साथ में गाइस अगर आप कहीं पे पेट्रोल भराते हैं तो जैसे मैंने बताया कि उसके ऊपर एक सरचार्ज लगता है तो वन परसेंट का आपको यहाँ पे वेवर मिल जाएगा, लेकिन वहां पे भी आपको पाँच सौ से तीन हज़ार के बीच में यहाँ पे आपको पेट्रोल भराना पड़ेगा, प्लस एक बिलिंग साइकिल के अंदर केवल सौ रुपये ही यहाँ पे आपके वेव ऑफ हो पाएंगे। तो गाइस अगर मैं रिवॉर्ड्स वाइज बात करूँ तो यार काफी अच्छा यहाँ पे आपको रिवॉर्ड्स देखने को मिल जाता है। फाइव परसेंट का cashback है। बस इन कैटेगरीज को यहाँ पे अगर आप हटा दो और कहीं पे भी किसी भी यहाँ पे वेबसाइट वगैरह के ऊपर या कैसे भी आप ऑनलाइन स्पेंडिंग करते हो उस कार्ड के थ्रू, जैसे कि मैं अपने गूगल एड चलाता हूँ, फेसबुक एड चलाता हूँ, उस कार्ड को यूज़ करता हूँ। इसके अलावा मेरे को कोई भी यहाँ पे सॉफ्टवेयर या कोई भी ऐसी मेरे को बाइंग वगैरह करनी पड़ती है तो उसमें भी इस कार्ड को मैं डेफिनेटली यूज़ करता हूँ, तो सीधा मुझे यार पाँच परसेंट का यहाँ पे cashback वगैरह देखने को मिल जाता है। अब गाइस बात करते हैं इसके कुछ हिडन चार्जेस के, तो ऑब्वियसली हिडन चार्जेस तो नहीं, मतलब ये फाइनेंस चार्जेस होते हैं जो हर सबको पता होने चाहिए, क्योंकि क्रेडिट कार्ड के अंदर अगर आपने टाइम के ऊपर बिल का पेमेंट नहीं किया तो आपके अच्छे खासे चार्जेस लग सकते हैं। तो देखिए मैं फाइनेंस चार्जेस की बात करूँ, एक तो आपकी लेट फीस लगेगी अगर आपने टाइम के ऊपर पेमेंट नहीं किया। पाँच सौ तक का बिल पेंडिंग है, कोई लेट फीस नहीं है, लेकिन पाँच सौ से हज़ार के ऊपर चार सौ है, फिर साढ़े सात सौ है, फिर साढ़े नौ सौ है, फिर ग्यारह सौ रुपये, तो ऐसे पूरी स्लैब बना रखी है। साथ में इंटरेस्ट की बात करूँ तो तीन three point five percent per month का इंटरेस्ट रेट यहाँ पे चल सकता है और फोर्टी टू परसेंट पर ईयर आपको पे करना पड़ सकता है। देखिए गाइस अगर मैं अल्टीमेटली प्रो और कॉन्स की बात करूं एसबीआई के cashback credit card के अंदर, तो प्रो तो सबसे बड़ा ये है कि कोई भी वेबसाइट की रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कहीं पे भी यूज करो।
सीधा फाइव परसेंट का आपको cashback मिलता है। जी हाँ, बाकी मार्केट के अंदर जो पाँच परसेंट वाले cashback वाले कार्ड है, जैसे कि अमेजन का हो गया, आईसीआईसीआई बैंक का या फ्लिपकार्ट का, एक्सिस का बैंक का हो गया, तो वो पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर आप यूज़ में ले सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे कार्ड्स हैं जो पर्टिकुलर केवल साइट के ऊपर आपको पाँच परसेंट देते हैं। जैसे अभी रिसेंटली स्विगी का, एचडीएफसी का भी कार्ड निकला है, तो ऐसे बहुत सारे कार्ड हैं जो केवल एक पर्टिकुलर ब्रांड या एक पर्टिकुलर कुछ साइट्स के ऊपर ही आपको जो है यूज़ करने देंगे। लेकिन इस कार्ड की अच्छी बात यह, आप किसी भी साइट्स के ऊपर यूज़ में ले सकते हो, आपको पाँच परसेंट का cashback देखने को मिल जाएगा। और कोई भी रिवॉर्ड सिस्टम में भी ऐसे कोई पॉइंट्स का चक्कर नहीं है कि पॉइंट्स मिलेंगे फिर वो रिडीम होगा, रिडम्पशन की फीस लगेगी, सीधा आपके स्टेटमेंट के अंदर यहाँ पे सेट ऑफ होता है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। कॉन्स की बात करूँ यार, ज्वाइनिंग फीस है, एनुअल फीस है, तो हज़ार रुपये ऑब्वियसली बात है, थोड़ा सा महंगा सौदा हो सकता है आप लोगों के लिए। लेकिन यहाँ पे जैसे बताया कि आप रिकवर कर सकते हो और चालीस हज़ार रुपये के आसपास यहाँ पे स्पेंड करते हो पूरे साल भर के अंदर। प्लस इसके अंदर यूटिलिटी बिल्स पेमेंट्स वगैरह भी एक्सक्लूड कर दिए गए हैं। प्लस अमेजोन फ्लिपकार्ट की जब सेल होती है तो इस कार्ड को भी जो है एक्सक्लूड कर दिया जाता है। जैसे अगर इंस्टेंट डिस्काउंट दे रहे हैं दस परसेंट एस बी आई के कार्ड के ऊपर, तो इस कार्ड के ऊपर आपको ऐसे मिलता है कि पाँच परसेंट का cashback हो गया, फिर पाँच परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट हो गया। तो ये थोड़े से यहाँ पे आपको रेस्ट्रिक्शन देखने को मिल जाते हैं। बाकी गाइस यार ओवरऑल बात करूँ तो काफ़ी अच्छा कार्ड मुझे ये लगता है। मैं ज़्यादातर इसी को यूज़ करता हूँ कहीं भी मुझे ऑनलाइन किसी भी साइट के ऊपर स्पेशली स्पेंड वगैरह करना है तो। So guys hope you like this video. Apply करने के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है और अप्लाई करने से पहले मुझे टेलीग्राम के ऊपर जरूर मैसेज कीजिएगा अपने रिवॉर्ड्स को लेने के लिए। Thank you guys, thank you very much.